भी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और अब हम करेंगे prashnavali 5.2 में ये जो 18वां प्रश्न दिया गया है इसको अच्छे से करने वाले हैं। ठीक है, तो कॉपी पेन लेके बैठ जाओ, एक बार अच्छे से समझ लेना है, उसके बाद खुद से तो प्रैक्टिस करना ही है रफ रजिस्टर में, ताकि ये सवाल से आप अच्छे से ये हो जाए कि हाँ अब अगर ये एग्जाम में आएगा तो हम इसको अच्छे से कर लेंगे। देखो सवाल क्या दिया गया है, किसी एपी के चौथे और आठवें पदों का योग 24 है तथा छठवें और दसवें पदों का योग 44 है। काफी अच्छा सवाल है, बहुत आसान है। देखो यहां पे लिखा गया है कि उस एपी के प्रथम तीन पद ज्ञात कीजिए। तो सवाल में क्या दिक्कत होगी? कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो यहां पे दिया गया है कि किसी एपी के चौथे और आठवें पदों का योग 24 है। पहली बात तो ये है, देखो चौथे और आठवें पदों का योग, यहां से देखो चौथे और आठवें पदों का योग आपको 24 दिया गया है ना, और छठवें और दसवें पदों का योग 44 दिया गया। यहीं से तो समीकरण बनेंगे, यहीं से तो हल हो जाएगा। तो हम लिखेंगे सबसे पहले कि दिया है, ठीक है, दिया है। अब हमें दिया गया है चौथा पद और आठवें पदों का योग। तो चौथे पद का फॉर्मूला क्या होता है, ए फोर, और आठवां पद क्या होगा, ए एट, ऐसे लिख सकते हैं ना। तो चौथा और आठवें पदों का योग, योग मतलब प्लस 24 है, तो बराबर कितना लिख लिया, 24। आ गया समझ में। अब इसको थोड़ा हम तोड़ सकते हैं, कैसा, चौथे पद का फॉर्मूला लगा के और आठवें पद का। चौथे पद का फॉर्मूला लगा देंगे ए प्लस थ्री डी, है ना, क्योंकि कोई भी पद हो उसका फॉर्मूला आप खुद बना सकते हो। कैसे बना सकते हो, ए तो फिक्स रहता है, कोई भी पद हो ए तो फिक्स रहेगा, लेकिन जिस नंबर का पद है उसमें एक घटा के डी चिपका दो। तो जैसे चौथे नंबर का है तो उसमें एक घटा के डी चिपका दिया। अब प्लस है तो प्लस लगा देंगे। यहां देखो ये आठवां पद है ना, तो कैसा करोगे बताओ, ए तो फिक्स रहेगा और जिस नंबर का पद है उसमें एक घटा दो तो सात बचा, तो सात डी हो जाएगा। तो देखो ये हमने ए फोर का फॉर्मूला बनाया ए प्लस थ्री डी और ए एट का बना दिया ए प्लस सेवन डी, और बराबर कितना है 24। बताओ इतना कर लोगे ना, ठीक है। अब देखो ए से ए जुड़ जाएगा तो एक ए और दूसरा ए, तो दो ए हो गया। और यहां देखो डी वाले पद से डी वाला पद जुड़ जाएगा तो सात डी और तीन डी, टोटल कितने हो गए दस डी, और बराबर में कितना है 24 है। अब इस समीकरण में एक खास बात यह है कि इस समीकरण में दो से भाग हर जगह जा रहा है। देखो दो का भाग यहां भी चला जाएगा, यहां भी दो पंचे दस हो जाएगा और यहां भी बारह दूनी चौबीस। तो हम इसको सरल बना लेते हैं, तो हम यहां लिखेंगे पूरे समीकरण में दो से भाग करने पर, ताकि संख्याएं कम हो जाएं। ठीक है, तो पूरे समीकरण में दो से भाग करने पर, चलो दो से भाग करो तो इसके भी बटे में दो आ जाएगा। देखो मैं थोड़ा एक स्टेप बढ़ा लेता हूं क्योंकि मेरा काम समझाना है पहले, ठीक है। इसको भी बटे में दो और इसके भी बटे में मैं दो लिख लेता हूं, ठीक है। देखो ये भाग चला गया दो का, इस पद में भी दो का भाग, इसमें भी। अब देखो दो से दो तो कट जाएगा, तो इस बार बचेगा ए प्लस, यहां दो का पांच बार भाग चला जाएगा, दो पंचे दस, तो यहां बचेगा पांच डी और बराबर यहां पे देखो बारह दूनी चौबीस, तो बारह बचेगा। इसको बना देंगे अब हम समीकरण एक। तो देखो एक शर्त से एक समीकरण हमें पता चल गया कि चौथे पद और आठवें पदों का योग चौबीस है, तो इस चीज से हमें एक समीकरण मिल गया। तो इसका मतलब है कि दूसरी चीज से दूसरा समीकरण मिलेगा, उसे हम विलोपन से हल कर देंगे, तो बस हमें ए और डी के मान मिल जाएंगे, तो हम एपी के तीन पद निकाल सकते हैं। देखो आगे दिया गया है कि छठे और दसवें पदों का योग चवालीस है, तो हम लिखेंगे तथा एक चीज और दी गई है तो तथा करके लिखते हैं कि छठवां पद और दसवां पद इनका योग कितना है, चवालीस है। तो हमने लिखा भाई साहब कि जो हमें दिया गया है कि छठवां पद यानी ए सिक्स और दसवां पद यानी कि ए टेन, इनका योग जो है वो चवालीस है। फिर से वही चीज करेंगे, छठवां पद और दसवें पदों का योग कितना है, चवालीस, ये किताब में दिया गया है। तो छठवें पद का फॉर्मूला फिर से लगा देंगे ए प्लस फाइव डी, ये तो हम बना ही सकते हैं फॉर्मूला, ठीक है। छह है तो एक घटा के डी चिपकाया, यहां फिर से ए तो फिक्स रहेगा, दस है तो एक घटाओ कितना बचा नौ, तो नौ हो जाएगा डी और बराबर कितना हो जाएगा चवालीस। अब ए में ए जुड़ जाएगा तो दो ए हो जाएगा और डी वाले पद में डी वाला पद तो नौ पांच चौदह है ना, होता है ना नौ और पांच चौदह, तो चौदह डी हो जाएगा और बराबर कितना हो जाएगा अपना चवालीस हो जाएगा। इसमें क्या दो से भाग जा रहा है, बिल्कुल इसमें भी दे ही दो, तो पूरे समीकरण में दो से भाग, पूरे समीकरण में दो से भाग करने पर, तो जब दो से भाग करेंगे तो क्या हो जाएगा वो भी देख लो, या इस पद में भी दो से भाग, इसमें भी और इसमें भी, तो यहां बचेगा दो, दो से दो कट जाएगा तो ए बस बचेगा, यहां दो सत्ते चौदह सात डी हो जाएगा और यहां देखो बाईस हो जाएगा, दो दूनी चार, दो दूनी चार बाईस, ये बनेगा समीकरण नंबर दो। अब समीकरण एक व दो से दोनों समीकरणों को साथ में लिखेंगे, देखते हैं क्या होता है। तो लिखेंगे समीकरण एक व दो से, तो पहले हम समीकरण एक लिखेंगे नीचे ए प्लस पांच डी बराबर बारह, तो यहां पे हमने लिख लिया ए प्लस पांच डी और बराबर हो गया बारह, ये हो गया अपना समीकरण नंबर एक। उसके बाद उसी के नीचे ये दूसरा समीकरण लिख लिया ए प्लस सात डी बराबर बाईस, ये अपना समीकरण नंबर दो हो जाएगा। अब देखो ए से ए कट सकता है कब, जब विपरीत चिन्ह हो, लेकिन अभी तो समान है, तो हम विलोपन विधि का यूज करेंगे और लिख देंगे घटाने पर।
घटाने पर ही क्यों लिखा, जोड़ने पर क्यों नहीं लिखा? क्योंकि घटाने से ही नीचे वाले समीकरण के चिन्ह बदलेंगे तभी तो ए से ए कटेगा, सीधी सी बात है। क्योंकि हमें ये जबरदस्ती काटना है ए, ताकि डी और डी का डी का केवल पद रहे जिससे डी का मान निकलेगा। तो हमने क्या लिखा, घटाने पर। ये विलोपन विधि का तरीका होता है। जब भी समान चिन्ह हो किसी भी समान गुणांक वाले अंक के या पद के, ठीक है, तो हम घटाने पे लिखते हैं ताकि वो कट जाए। तो घटाने से क्या होगा, नीचे वाले समीकरण के चिन्ह बदल दो, तो पहले उनके ओरिजिनल चिन्ह लगाओ। जैसे ए के सामने कोई भी चिन्ह नहीं है तो वो धन का है, बाईस के सामने कोई भी नहीं है तो वो भी धन का है। अब उनमें गोला लगा दो, धन का है तो ऋण का माना जाएगा क्योंकि घटाने पर है, और ये धन का है तो ये ऋण का हो जाएगा, और ये धन का है तो ये भी ऋण का हो जाएगा। तो देखो धन का ए और ऋण का ए, ये तो कट गया। अब यहां माइनस का सात डी है और प्लस का पांच डी है, तो माइनस का दो डी बच जाएगा। क्यों बचेगा माइनस का? क्योंकि सात बड़ा था माइनस का। यहां देख लो, अब बाईस में से बारह घटा दो तो दो, देखो बाईस में से बारह घटेंगे क्योंकि हमेशा बड़ी संख्या में से ही छोटी संख्या घटती है, तो दो में से दो गया तो जीरो, दो में से एक गया तो एक, दस बचा। लेकिन प्लस का नहीं बचेगा बल्कि माइनस का बचेगा। क्यों? क्योंकि माइनस की संख्या बड़ी थी। माइनस से माइनस कट गया दोनों तरफ से, तो दो डी बराबर कितना आ जाएगा, दस, गुणा में दो है तो बटे में आ जाएगा, तो डी बराबर कितना हो जाएगा, दस बटे दो, तो दो पंचे दस, तो जो डी है वो कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा। समझ पा रहे हो ना? अब इसके बाद जो डी का मान है वो हम रखेंगे समीकरण एक में। तो नए पेज से शुरुआत करेंगे। अब यहाँ पे कितना है डी का मान, पांच है, ओके। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि डी का मान कहाँ रखने पर, समीकरण एक में, ठीक है, तो ए का मान मिल जाएगा। समीकरण एक कहाँ पे है, ये देखो, ये है, यहीं पे रख देते हैं। ए तो है पहले से प्लस पांच, डी का मान आया है पांच, चेक कर लें एक बार, हाँ, और बराबर कितना है, बारह। तो ए प्लस पचम पच्चीस बराबर कितना, बारह। इस तरह पक्षांतर करो तो ए बराबर हो जाएगा बारह माइनस पच्चीस, तो पच्चीस में से बारह घटा दो तो माइनस का तेरह हो जाएगा, और यही ए का मान हो जाएगा। तो ए का मान आ गया, डी का मान आ गया। तो अब हम ए पी के जो हमसे प्रथम तीन पद पूछे थे तो वो लिखेंगे। तो लिखेंगे अब ए पी के प्रथम तीन पद, प्रथम तीन पद, ठीक है। तो कैसे निकालते हैं, ए पी फिर से हमने लिख लिया, पहला पद ए होता है, दूसरा पद ए प्लस डी होता है, और तीसरा पद ए प्लस टू डी होता है। तो ए का मान कितना है, माइनस तेरह, दूसरा माइनस तेरह प्लस डी का मान कितना था, पांच, फिर माइनस तेरह तो ए की जगह पे लिखेंगे ही, प्लस लगा है तो प्लस दो, और ए का मान कितना है बताओ, ए का मान पांच है। तो फिर से लिखो माइनस तेरह, तेरह में से पांच गया तो कितना बचा, जल्दी बता दो, माइनस का आठ, बिल्कुल सही। अब इसके बाद देखो माइनस तेरह, तो ये पाँच दूनी दस, तो तेरह में से दस जाएंगे तो तीन बचेंगे। तो ये देखो, तो ये आपकी माइनस माइनस में ही तीन पद आएंगे, माइनस तेरह, माइनस आठ, माइनस तीन, और ये आंसर आ जाएगा। अब इसको अच्छे से आपको नोट करना है तो मैं आपको शुरू से दिखा देता हूं। तो यहां से लिखिएगा, ठीक है। इसके बाद ये, फिर यहां पे, यहां पे, फिर इसके बाद ये, ठीक है, और अंत में यहाँ पे। तो उम्मीद है कि ये सवाल आप पे अच्छे से बन गया होगा, और एक बार प्रैक्टिस कर लेना रफ रजिस्टर में, ताकि अच्छे से मेक श्योर हो सके कि हाँ अब ये अगर एग्जाम में आएगा तो बन जाएगा। बाकी के वीडियोस देखने के लिए आपको प्लेलिस्ट प्रोवाइड कराई गई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, तो आप जाके देख सकते हो, या फिर यहाँ पे मैं भी एंड स्क्रीन में लगा दूंगा, तो यहाँ से भी आप जाके अपना अध्ययन बेहतरीन बना सकते हो गणित का, और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.